कुछ विशेष कोणों के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। समकोण त्रिभुज में थीटा बराबर 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री अथवा 90 डिग्री के लिए त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान ज्यामिति का उपयोग कर पता कर सकते हैं। आइए देखें। 45 डिग्री के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिभुज ABC समकोण त्रिभुज है, जिसमें कोण भी समकोण है तथा कोण C बराबर 45 डिग्री है। स्पष्ट है कि कोण A भी 45 डिग्री का होगा। यदि BC बराबर A हो तो AB बराबर A, क्योंकि किसी त्रिभुज में बराबर कोणों के सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं। अब AC का वर्ग बराबर AB का वर्ग धन BC का वर्ग पाइथागोरस प्रमेय से बराबर A का वर्ग धन A का वर्ग बराबर दो A का वर्ग। AC बराबर A वर्गमूल दो। चूंकि कोण C बराबर 45 डिग्री के लिए BC आधार, AB लंब और AC कर्ण है, इसलिए साइन C बराबर साइन 45 डिग्री बराबर AB बटा AC बराबर A बटा A वर्गमूल दो बराबर एक बटा वर्गमूल दो। कॉस 45 डिग्री बराबर BC बटा AC बराबर A बटा A वर्गमूल दो बराबर एक बटा वर्गमूल दो। टेन 45 डिग्री बराबर AB बटा BC बराबर A बटा A बराबर एक। कॉट 45 डिग्री बराबर एक बटा टेन 45 डिग्री बराबर एक बटा एक बराबर एक। सेक 45 डिग्री बराबर एक बटा कॉस 45 डिग्री बराबर एक बटा एक बटा वर्गमूल दो बराबर वर्गमूल दो। कोसेक 45 डिग्री बराबर एक बटा साइन 45 डिग्री बराबर एक बटा एक बटा वर्गमूल दो बराबर वर्गमूल दो। तीस अंश के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिभुज ABD एक समबाहु त्रिभुज है, जिसकी प्रत्येक भुजा 2a व प्रत्येक कोण 60 डिग्री है। बी से AD पर लंब डालें, यह AD को C पर मिलेगा, इसलिए AC बराबर CD बराबर A। कोण ABC बराबर कोण DBC बराबर 30 अंश। समबाहु त्रिभुज के किसी शीर्ष से सामने वाली भुजा पर डाला गया लंब उस भुजा को दो बराबर भागों में बांटता है एवं शीर्ष के कोण को समद्विभाजित भी करता है।
अब समकोण त्रिभुज ACB में कोण C समकोण है। कोण ABC बराबर 30 डिग्री तथा इस कोण के लिए BC आधार, AC लंब और AB कर्ण है। BC का वर्ग बराबर AB का वर्ग ऋण AC का वर्ग। BC का वर्ग धन AC का वर्ग बराबर AB का वर्ग से बराबर दो ए का वर्ग ऋण ए का वर्ग बराबर चार ए का वर्ग ऋण ए का वर्ग बराबर तीन ए का वर्ग बराबर ए का वर्ग गुणित तीन, यानी BC बराबर ए वर्गमूल तीन। अब हमारे पास AB, BC और AC के मान हैं। आप इनकी सहायता से 30 अंश के लिए त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान अपनी कॉपी में लिखिए। आपके साथियों ने जो मान निकाले हैं उनसे मिलाइए। 60 अंश के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिभुज ABC में कोण A बराबर 60 डिग्री है। इस कोण के लिए लंब BC बराबर A वर्गमूल तीन है। आधार AC बराबर A तथा कर्ण AB बराबर दो A है। साइन 60 डिग्री बराबर BC बटा AB बराबर A वर्गमूल तीन बटे दो A बराबर वर्गमूल तीन बटा दो। कॉस 60 डिग्री बराबर AC बटा AB बराबर A बटे दो A बराबर एक बटा दो। टेन सिक्सटी डिग्री बराबर BC बटा AC बराबर A वर्गमूल तीन बटे A बराबर वर्गमूल तीन। शेष अनुपात साथियों के साथ मिलकर प्राप्त कीजिए। जीरो डिग्री के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। जीरो डिग्री के कोण के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करने के लिए हमें समकोण त्रिभुज के बारे में सोचना होगा जिसका एक कोण जीरो डिग्री का हो। क्या ऐसा त्रिभुज संभव है? इस सवाल पर अपने साथियों से चर्चा कीजिए। यहाँ हम इस बात पर विचार करेंगे कि किसी समकोण त्रिभुज का कोई न्यून कोण लगातार छोटा और छोटा होता जाए तो उसकी भुजाओं की लंबाइयों में कैसा बदलाव दिखाई पड़ता है। त्रिभुज PQR एक समकोण त्रिभुज है। कोण PQR वह कोण है जिसे 0 डिग्री तक छोटा करना है। पहले चित्र से छठवें तक क्रमशः कोण थीटा को छोटा होता हुआ दिखाया गया है। कोण को छोटा करते जाने पर लंब PR में क्या कोई बदलाव आ रहा है? क्या कर्ण QP में भी कोई बदलाव दिखाई पड़ रहा है? आप देख रहे हैं जैसे जैसे थीटा कम हो रहा है PR भी छोटा होता जा रहा है।
जब थीटा लगभग शून्य के बराबर हो जाएगा, तब पी आर भी लगभग शून्य के बराबर होगा। अतः जब थीटा बराबर शून्य होगा, तब लंब पी आर बराबर शून्य। इसके साथ ही क्यू पी भी छोटा हो रहा है और लगभग आधार क्यू आर के बराबर होता जा रहा है। अतः थीटा बराबर शून्य पर आधार क्यू आर बराबर कर्ण क्यू पी। अतः साइन ज़ीरो डिग्री बराबर पी आर बटे क्यू पी बराबर शून्य बटे क्यू पी बराबर शून्य। कॉस ज़ीरो डिग्री बराबर क्यू आर बटे क्यू पी बराबर एक, चूंकि क्यू आर बराबर क्यू पी दिया है। टेन ज़ीरो डिग्री बराबर पी आर बटे क्यू आर बराबर शून्य बटे क्यू आर बराबर शून्य। कॉट ज़ीरो डिग्री बराबर क्यू आर बटे पी आर बराबर क्यू आर बटे शून्य बराबर अनिर्धारित, क्योंकि किसी परिमेय संख्या के हर में शून्य हो तो वह अनिर्धारित है। सेक ज़ीरो डिग्री बराबर क्यू पी बटे क्यू आर बराबर एक। कोसेक ज़ीरो डिग्री बराबर क्यू पी बटे पी आर बराबर क्यू पी बटे शून्य बराबर अनिर्धारित। 90 डिग्री के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। 90 डिग्री कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करने के लिए ऐसा समकोण त्रिभुज लेना होगा जिसका एक न्यून कोण बढ़ते बढ़ते 90 डिग्री हो जाए। उस त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों में क्या परिवर्तन दिखाई पड़ता है? त्रिभुज PQR एक समकोण त्रिभुज है जिसके कोण PQR को लगातार 90 डिग्री तक बढ़ाना है। चित्र में एक से लेकर पाँच तक कोण Q को क्रमशः बढ़ता हुआ दिखाया गया है। कोण Q को बढ़ाने पर आधार QR में क्या कोई बदलाव आ रहा है? क्या कर्ण PQ में भी कोई परिवर्तन दिखाई दे रहा है? आप देख रहे हैं कि Q का मान बढ़ाते जाने पर आधार QR छोटा होता जा रहा है तथा जब Q बराबर 90 डिग्री होगा तब QR शून्य हो जाएगा। इसके साथ ही PQ भी छोटा होता जा रहा है और लगभग लंब PR के बराबर होता जा रहा है। अतः कोण Q बराबर 90 डिग्री पर कर्ण PQ बराबर लंब PR और आधार QR बराबर शून्य। अब साइन 90 डिग्री बराबर लंब बटे कर्ण बराबर PR बटे PQ बराबर एक। कॉस 90 डिग्री बराबर आधार बटे कर्ण बराबर QR बटे PQ बराबर शून्य बटे एक बराबर शून्य। टेन नाइन्टी डिग्री बराबर लंब बटे आधार बराबर पी आर बटे क्यू आर बराबर पी आर बटे शून्य बराबर अनिर्धारित। इसी प्रकार अन्य अनुपातों के लिए मान लिखिए। विभिन्न कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात के लिए सारणी देखें।